नमस्कार दोस्तों, YouTube channel ICT academy में आप लोग का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाला हूं फ्रेंड्स कि आप लोग National Scholarship पोर्टल में Post Matric Scholarship स्कीम के लिए कैसे scholarship को अप्लाई करेंगे। स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताने वाला हूं। पोस्ट मैट्रिक तथा प्री मैट्रिक दोनों स्टूडेंट का बताऊंगा फाइनल सबमिट तक। तो अगर आप लोग National Scholarship पोर्टल के द्वारा किसी भी स्कीम को लेकर अगर फॉर्म भरना चाहते हैं तो वीडियो को एक बार कंप्लीट जरूर देखिएगा, सभी जानकारी इस वीडियो में बताने वाला हूँ। बिना गलती किए हुए आप लोग बहुत ही आसानी से scholarship को अप्लाई कर सकते हैं। तो कैसे अप्लाई करना चलिए इस वीडियो में बता रहा हूँ। वीडियो अगर आप लोग को इन्फॉर्मेटिव लगेगा तो एक लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ वीडियो ग्रुप में शेयर कीजिएगा, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा नया नया इसी प्रकार का अपडेट हमेशा पाने के लिए। और अगर हमारे टेलीग्राम के साथ नहीं जुड़े अभी तक तो हमारे टेलीग्राम के साथ जुड़े रहिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे दे दिए, क्योंकि जो भी नया अपडेट आता है scholarship रिलेटेड सबसे पहले टेलीग्राम पे अपडेट करता हूँ। चलिए फ्रेंड, अभी बात करते हैं National Scholarship में कैसे फॉर्म अप्लाई करते हैं प्री मैट्रिक पोस्ट मैट्रिक सभी के लिए। तो सबसे पहले आप लोगों को उसके लिए गूगल ओपन कर लेना, इस प्रकार अपना कंप्यूटर का या मोबाइल का, और गूगल में आप लोग को NSP लिख के सर्च करना। देख सकते हैं NSP, NSP जैसे लिख के सर्च करेंगे तो फर्स्ट वाला वेबसाइट ही है गवर्नमेंट का, सेंट्रल गवर्नमेंट का scholarship पोर्टल है, भारत सरकार का इसमें सभी स्कीम आता है। और कुछ कुछ ऐसा स्टेट है, यहाँ से यहाँ देख सकते हैं जितना स्टेट, सभी स्टेट गवर्नमेंट के तरफ से scholarship दिया जाता है। मतलब इतना स्टेट पोर्टल से भी इतना स्टेट के स्टूडेंट इसी पोर्टल से अपना स्टेट गवर्नमेंट का scholarship अप्लाई करेंगे। बाकी ये सेंट्रल गवर्नमेंट का scholarship पोर्टल है जहां से सेंट्रल स्कीम भी अप्लाई होता है, UGC AICTE स्कीम भी अप्लाई होता है। तो चलिए scholarship अप्लाई करने का प्रोसेस को जानिए, क्योंकि इस बार नया वेबसाइट का डिजाइन किया गया है। तो जो student first time new registration करेंगे, नया स्टूडेंट जो पहली बार scholarship का अप्लाई करेंगे, वो यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन में क्लिक करेंगे। उसके बाद रजिस्ट्रेशन होने के बाद नया स्टूडेंट फ्रेश एप्लीकेशन में लॉगिन करेंगे। लेकिन जो स्टूडेंट पिछले साल या उससे पहले कभी भी फॉर्म अप्लाई किया और उन लोगों को पेमेंट भी मिला, पिछले साल आप अप्लाई किए तो आपको पेमेंट भी मिला, तो उसी फॉर्म को अगर रिन्यूअल करना है तो रिन्यूअल एप्लीकेशन में आपको क्लिक करके सेम यूजर आईडी पासवर्ड देके आपको लॉगिन करना और अपना फॉर्म को रिन्यूअल करना, जिसके लिए पहले भी वीडियो बना चुके हैं, इस वीडियो को देख लीजिएगा। चलिए अभी फ्रेश बात करता हूँ। तो न्यू रजिस्ट्रेशन में सबसे पहले क्लिक करना है और इस प्रकार दो ऑप्शन आएगा, इधर राइट साइड वाला में आपको क्लिक करना है। बहुत सारा इंस्ट्रक्शन आएगा, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा, हम पढ़ चुके हैं। और तीनों को यहाँ पर आप लोग को टिक करना है और कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे कंटिन्यू करेंगे तो आपके सामने इस तरह के एक फॉर्म ओपन हो जाएगा जिसको फिल करना है। तो चलिए देखिए सही सही आप लोग फिल कीजिए। सबसे पहले अपना स्टेट को सेलेक्ट करेंगे, जो आपका राज्य है, घर का राज्य को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। इंस्टीट्यूट का भी बाद में मांगा जाएगा, तो आपका अपना घर का राज्य डोमिसाइल स्टेट को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। आप लोग अपना अपना लेंगे, हम अपना ले रहे हैं। उसके बाद आपको scholarship कैटेगरी सेलेक्ट करना है, यहाँ पर ध्यान देंगे scholarship कैटेगरी में प्री मैट्रिक और दो और एक ऑप्शन है post matric top class MCM, दो ऑप्शन ही है। प्री मैट्रिक का मतलब जो स्टूडेंट अभी क्लास वन पहला क्लास से लेकर दसवीं क्लास तक में टेंथ तक में पढ़ाई कर रहे हैं वो स्टूडेंट प्री मैट्रिक लेंगे। जो टेंथ तक पढ़ाई कर रहा है वन से टेंथ, और जो टेंथ पास कर गए हैं आईटीआई डिप्लोमा या फिर eleven twelve PG BEd graduation कोई भी कोर्स कर रहा है, किसी भी कोर्स में है तो स्टूडेंट का वो टेंथ पास के बाद पोस्ट मैट्रिक लिया जाता है, तो इसको लेंगे, ठीक है। और जो टेंथ तक में है वन से टेंथ तक स्टूडेंट प्री मैट्रिक को लेंगे, तो हम पोस्ट मैट्रिक लेते हैं। स्टूडेंट का नाम को फिल करना जैसे आपका सर्टिफिकेट में है। उसके बाद स्टूडेंट का स्कीम टाइप इस प्रकार लेना है, यहाँ पर scholarship स्कीम। और एक बात का ध्यान देंगे कि आधार कार्ड में अगर आपका नाम का स्पेलिंग अलग है, डेट ऑफ बर्थ अलग है और स्कूल कॉलेज का सर्टिफिकेट में अलग है, तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन आप लोग सर्टिफिकेट के अनुसार करेंगे विदाउट आधार नंबर से बैंक अकाउंट देके। जिसका आधार के कार्ड के साथ भी नाम मैच करता है, सर्टिफिकेट में भी नाम डेट ऑफ बर्थ सेम है, तो स्टूडेंट अपना नाम को सही से यहाँ फिल करेंगे। उसका डेट ऑफ बर्थ को इस प्रकार आप लोग को टाइप करना होगा क्योंकि यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट नहीं हो रहा, ठीक है, देख रहे इस तरह बता रहा है। तो आप लोग को डेट ऑफ बर्थ को इस प्रकार टाइप करना है, जैसे ग्यारह जनवरी किसी का डेट ऑफ बर्थ है ग्यारह जीरो एक दो हज़ार पाँच है, तो इस प्रकार दो हज़ार पाँच लिख देना, ये हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद जेंडर सेलेक्ट करना, लड़की है तो फीमेल, लड़का है तो मेल। उसके बाद मोबाइल नंबर कैंडिडेट का स्टूडेंट का फिल करना, उसमें अभी ओटीपी आएगा, सही सही नंबर अच्छा से फिल करेंगे। ईमेल आईडी है तो फिल करेंगे, नहीं तो नहीं भी फिल करेंगे तो चल जाएगा। बैंक का आईएफएससी कोड को सही सही यहाँ पर आप लोग को लिखना, गलत आईएफएससी कोड नहीं लिखना, सही सही पासबुक को देख कर आईएफएससी कोड लिखना है। कंफर्म आईएफएससी कोड को और एक बार यहाँ पर वही आईएफएससी कोड को लिख देना है। उसके बाद बैंक अकाउंट नंबर का आप लोग को यहाँ पर टाइप करना है सही सही, फिर कंफर्म बैंक अकाउंट को लिखेंगे। ऐसा बैंक अकाउंट देंगे जिसका पासबुक आपके पास हो, ठीक है। तो बैंक अकाउंट नंबर को यहाँ पर फिल करेंगे। उसका आइडेंटिफिकेशन डिटेल्स में ध्यान दीजिए, जिनका आधार है, आधार बना हुआ तो आधार कार्ड को सेलेक्ट करेंगे और आधार के जैसा ही नाम और डेट ऑफ बर्थ है तो आधार से वेरीफाई कर सकते हैं और आधार नंबर इधर फिल करेंगे और ये कैप्चा कोड को यहाँ पर फिल करेंगे और तीनों को इस प्रकार आप लोग को टिक करना है और यहाँ पर रजिस्टर कर लेना है। लेकिन जिसका आधार कार्ड नहीं बना है, जिस स्टूडेंट का स्टेट में जैसे आसाम वगैरह में आधार कार्ड नहीं बना, पैन कार्ड बन रहा, या फिर आपका आधार के साथ आपका डाटा मैच नहीं कर रहा, सर्टिफिकेट में कुछ और नाम है, डेट ऑफ बर्थ अलग मैच नहीं कर रहा, कुछ और डेट ऑफ बर्थ है, तो कोई दिक्कत नहीं। आइडेंटिफिकेशन डिटेल्स में आप लोग यहाँ पर बैंक अकाउंट नंबर को सेलेक्ट करेंगे, बैंक अकाउंट इसको, ठीक है। और इसको सेलेक्ट करने के बाद पासबुक को यहाँ पर आप लोग फ्रंट पेज, पासबुक का फ्रंट पेज का स्टूडेंट को यहाँ पर चॉइस करना है और अपना फ्रंट पेज पासबुक को इस प्रकार सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आप लोग को ये सेकंड वाला ऑप्शन में टिक करना है, I have check above link there is no Aadhaar enrolment centre, यही वाला में टिक करना है क्योंकि आपके पास आधार कार्ड तो है लेकिन गलत है, तो आपको इसी को सेकंड वाला में टिक करेंगे। ये कैप्चा कोड जो दिखाई देगा इसको यहाँ पर फिल करेंगे। कैप्चा कोड नहीं समझ में आ रहा तो इसको यहाँ से रिफ्रेश कर देंगे, बढ़िया कैप्चा कोड आएगा जो आपको समझ में आएगा, उसको इस प्रकार आप लोग को फिल करना है। कैप्चा कोड फिल करके इसको टिक करना है और रजिस्टर बटन पे क्लिक कर देना है। रजिस्टर में क्लिक करेंगे तो आपका रजिस्टर हो जाएगा, जैसे कि देख सकते हैं। और ये रजिस्ट्रेशन नंबर आपके मोबाइल पे भी आ जाएगा जो नंबर आप दिए हैं। फिर आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है और जो रजिस्ट्रेशन नंबर मिला उसको पेस्ट कर देना है और आप लोग उसको लिख लेंगे सही सही। और पासवर्ड यहाँ पर फिल करने के लिए बोल रहा है जो कि आपके मोबाइल पे आ गया होगा, जो आपका डेट ऑफ बर्थ ही पासवर्ड होगा। जो डेट ऑफ बर्थ आप फॉर्म फिलअप अभी कर रहे थे उस टाइम दिए थे, वही डेट ऑफ बर्थ को नंबर में फिल करना है, साथ में स्लैश को भी देना है। जैसे कि डेट ऑफ बर्थ का आप लोग का इस प्रकार रहेगा, जैसे ग्यारह जनवरी है तो ग्यारह लिखेंगे, फिर स्लैश को भी देंगे, जो डैश है स्लैश है इस प्रकार डिवाइडेड उसको भी देना है, फिर मंथ को देना है, फिर डिवाइडेड को देना है, उसके बाद फिर आपको ईयर को इस प्रकार फिल करना है। फिल कर देंगे, यही पासवर्ड है फर्स्ट टाइम के लिए। उसका जो कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है, इस कैप्चा कोड को आप लोग को इस प्रकार फिल करना है और यहाँ पर लॉगिन बटन पे क्लिक करना है। तो जो नंबर आप दिए उस नंबर पे ओटीपी आएगा, ओटीपी फिल करके कंफर्म करेंगे। मोबाइल पे ओटीपी नहीं आएगा तो रिसेंड करेंगे, ओटीपी आ जाएगा। फिर भी नंबर पे ओटीपी नहीं आ रहा तो हो सकता है आप नंबर गलत दे दिए, तो चेंज नंबर वाला में क्लिक करेंगे, फिर मोबाइल नंबर ऑप्शन आएगा डालने का, फिर आप अपना सही सही नंबर को फिल करेंगे चेक करके, फिर सबमिट करेंगे तो इस प्रकार इंटरफेस ओपन होगा। फिर आपका सही नंबर तो आप फिल किए तो आपका ओटीपी फिर आ जाएगा। फिर आपका ओटीपी आएगा तो ओटीपी को देख के आपको इस प्रकार फिल करना और कन्फर्म में क्लिक करेंगे। जैसे कंफर्म करेंगे तो नया पासवर्ड बनाने के लिए ऑप्शन आएगा। अभी इसी पासवर्ड से दोबारा आप जब लॉगिन करेंगे तो लॉगिन होगा। तो आप लोग अपना अपना नाम, उसके बाद at the rate one two three इस प्रकार पासवर्ड डाल देंगे जो सिंपल होगा और आप नेक्स्ट ईयर भूलेंगे नहीं, ठीक है। इस प्रकार सिंपल ही पासवर्ड डालेंगे, उसका सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका फॉर्म इस प्रकार लॉगिन हो जाएगा। जैसे कि मेरा फॉर्म लॉगिन हो गया। अभी हम आधार नंबर नहीं दिए थे तो आधार को भी आप add U I D, E I D, add Aadhaar number में यहाँ पर देख सकते हैं। ऐड आधार नंबर में क्लिक करके आपका जो आधार नंबर है उसको यहाँ फिल करेंगे, फिर से कंफर्म आधार नंबर यहाँ फिल करेंगे, सबमिट करेंगे तो आधार लिंक हो जाएगा। अभी नहीं होगा तो कुछ दिन के बाद ट्राई कीजिएगा तो आधार लिंक आप बाद में भी कर सकते हैं। उसके बाद अभी आपको फॉर्म फिलअप करना है तो एप्लीकेशन में क्लिक करेंगे और अभी आपको अपना फॉर्म फिल करना है। इसको पहले केयरफुली चेक कर लेंगे कि आपका state, post matric, pre matric, नाम, डेट ऑफ बर्थ सही है या फिर नहीं है। और एक यहाँ पर bank account number, IFSC code को अभी चेक कर लीजिए कि सही है या फिर नहीं है। अगर इन केस गलत रहता है तो आप विड्रॉल एप्लीकेशन का ऑप्शन है, इस फॉर्म को, इस एप्लीकेशन को यहाँ पर डिलीट कर सकते हैं। रीजन में लिख देंगे कि my bank account number is wrong so I want to withdrawal. इस प्रकार तीन चार वर्ड यहाँ पर लिख देंगे आप लोग, यहाँ पर इस प्रकार लिख देंगे जो रीज़न है, गलती क्यों आप विड्रॉल करना चाहते हैं। फिर इसको टिक करेंगे और विड्रॉल एप्लीकेशन करेंगे। ये एप्लीकेशन जो है जो मिला ये डिलीट हो गया। फिर दोबारा फ्रेश रजिस्ट्रेशन करेंगे सही सही। तो मेरा सब कुछ सही है तो हम एप्लीकेशन फॉर्म में क्लिक करते हैं। अभी आपको यहाँ पर सारा चीज़ को फिल करना जो कि आप लोग देख लीजिए।
सबसे पहले सिंगल गर्ल चाइल्ड, मतलब आप एक ही सिंगल गर्ल चाइल्ड घर के हैं तो यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। रीजनल धर्म अपना अपना सेलेक्ट करेंगे, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आप लोग जो है आप लोग अपना लेंगे, यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। कम्युनिटी सेलेक्ट करेंगे, S T S C O B C किस में आप आते हैं उसको सेलेक्ट करेंगे। आपका फादर्स नेम को फिल करना है, यहाँ पर मदर्स नेम को सही सही फिल करना है। एनुअल इनकम फिल करना है, गार्जियन का एनुअल इनकम कितना बना उसको यहाँ पर आप लोग को फिल करना, सही सही लिखेंगे। सालाना इनकम मांग रहा है, ठीक है, मंथली नहीं सालाना। डे स्कॉलर हॉस्टलर, अगर आप हॉस्टल में रह के पढ़ाई करते हैं तो हॉस्टलर लेंगे, अगर आप daily school college up down करते हैं तो डे स्कॉलर लेंगे। उसके बाद एकेडमिक डिटेल्स में यहाँ पर आप लोग को अपना कॉलेज स्कूल को सेलेक्ट करना जहाँ अभी आप पढ़ाई कर रहे हैं, जहाँ अभी आप एडमिशन लिए, जहाँ अभी आप पढ़ाई कर रहे हैं। तो सेलेक्ट इंस्टीट्यूट का स्टेट का आप लोग को अपना अपना लेना, हम अपना ले रहे हैं, मेरा कोई नहीं देख के सेलेक्ट कर लेंगे, आप लोग अपना देखिए। स्टेट को लेना पहले अपना, फिर इंस्टीट्यूट का डिस्ट्रिक्ट को लेना, जो स्कूल कॉलेज में पढ़ाई कर उसका स्टेट को लेना, उस स्कूल कॉलेज का डिस्ट्रिक्ट को लेना और गेट इंस्टीट्यूट लिस्ट में क्लिक करना। फिर उस स्टेट डिस्ट्रिक्ट में जितना इंस्टीट्यूट है सभी इधर आ जाएगा। पेज वाइज यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारा पेज में रहेगा। तो स्कूल कॉलेज का नाम पता ही होगा उसको, यहाँ पर थोड़ा सा आप लोग को इस प्रकार टाइप करेंगे तो स्कूल कॉलेज तो यहाँ पर आ जाएगा, क्योंकि बहुत सारा ऐसा कॉलेज है जो बहुत ज़्यादा पेज में रहेगा, तो आप लोग को यहाँ पर थोड़ा सा सर्च करेंगे स्कूल कॉलेज का नाम, फिर आ जाएगा। तो आप लोग देखिएगा कि यही स्कूल कॉलेज है कि नहीं, उसका एड्रेस तो देख लेंगे, मिला लेंगे। यहाँ पर कॉलेज का यहाँ पर कोड भी दिया गया, आप लोग देख लीजिए, हाँ यही कॉलेज है और इस तरह का नाम का कोई और कॉलेज नहीं है तो सही है। और अगर इस तरह नाम का ढेर कॉलेज है तो आप लोग देख लीजिए कि अपना कॉलेज सही सही है या फिर नहीं है, कॉलेज का पिन कोड वगैरह सही रहेगा। फिर कॉलेज को इस प्रकार टिक करेंगे और सेलेक्ट करेंगे। कॉलेज सेलेक्ट होने के बाद उस कॉलेज में जो जो कोर्स होता है वो कोर्स इधर आ जाएगा। आप जिस कोर्स में पढ़ाई करें उस कोर्स को यहाँ पर चॉइस करेंगे। अगर कॉलेज सेलेक्ट करने के बाद प्रेजेंट कोर्स जो है ये ऑप्शन नहीं आ रहा तो इसका मतलब है कि आपका कॉलेज का जो प्रोफाइल अपडेट होता है nsp में वो कॉलेज वाले नहीं किए हैं, तो कॉलेज में कांटेक्ट करेंगे कि सर आप National Scholarship में अपना इंस्टीट्यूट केवाईसी अपडेट कीजिए, और इंस्टीट्यूट का नाम कभी नहीं रजिस्टर किए हैं तो अप्लाई फॉर केवाईसी कीजिए। तो केवाईसी करेंगे, फिर एक दो दिन के बाद nsp पोर्टल में उनका ये सब डिटेल्स आने लगेगा। ये चीज़ का ध्यान देंगे। बहुत स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि प्रेजेंट कोर्स आ ही नहीं रहा, तो कॉलेज में स्कूल में जाकर बोलिए कि प्रोफाइल को अपडेट करेंगे तो ये सब चीज़ ऑटोमेटिक आ जाएगा, ठीक है। तो जो स्टूडेंट जिसका जिसका भर रहा है वो स्टूडेंट का कोर्स इस प्रकार सेलेक्ट करेंगे, आप लोग का सभी आएगा कॉलेज वाइज। अगर आप बीएड कर रहे हैं, अगर आप बीटेक कर रहे हैं तो आप बीटेक का कॉलेज लेंगे तो बीटेक का कोर्स आएगा। इस कॉलेज में सिर्फ ग्रेजुएशन और इंटर ही होता है, इसलिए ग्रेजुएशन इंटर का ऑप्शन है। आप लोग वो चीज़ ध्यान मत दीजिए। अगर आप बीटेक कर रहे हैं, बीएड कर रहे हैं तो जैसे कॉलेज लेंगे उस कॉलेज के हिसाब से ये कोर्स आएगा, ठीक है, क्योंकि उस कॉलेज में वो लोग प्रोफाइल में अपडेट करता मेरे यहाँ ये कोर्स होता तो वही चीज़ यहाँ पर दिखेगा। तो यहाँ पर ग्रेजुएशन ही स्टूडेंट कर रहा था, ग्रेजुएशन थ्री इयर्स का कोर्स वो ले लिए। ये इसके बाद प्रेजेंट कोर्स ईयर का आ रहा कि स्टूडेंट अभी कौन सा ईयर में है, तो अगर आप फर्स्ट ईयर में हैं तो वन लेंगे अभी, अगर आप सेकेंड ईयर में अभी चल गए हैं तो सेकेंड लेंगे, अगर आप अभी थर्ड ईयर में और फर्स्ट टाइम NSP भर रहे हैं थर्ड ईयर में तो थ्री ही लेंगे। जो स्टूडेंट फर्स्ट ईयर में है अभी नया एडमिशन लिए वो वन लेंगे। समझ में आ गया? प्रेजेंट बोल रहा अभी आप कौन सा ईयर में है, क्योंकि अभी आप वन लेके फिल करेंगे तो नेक्स्ट ईयर आपका फॉर्म रिन्यूअल होगा तो ऑटोमेटिक टू होगा, उसके बाद फिर रिन्यूअल करेंगे थर्ड ईयर में तो ऑटोमेटिक थ्री होगा। अभी आप अगर थ्री लेके फॉर्म भर दिए तो नेक्स्ट ईयर आपका ये एप्लीकेशन में रिन्यूअल नहीं होगा, क्योंकि NSP को लगा तो अभी आप थर्ड ईयर में तो नेक्स्ट ईयर ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गया। तो इसमें गलती नहीं करेंगे। अगर फर्स्ट ईयर में है तो आप लोग वन को लेंगे, सेकेंड ईयर में तो टू, थर्ड ईयर में तो थ्री, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो डिटेल्स है, अगर आप लोग को यहाँ पर कोई डिटेल्स नहीं पता तो नहीं लिखेंगे। बाकी एडमिशन ईयर मालूम होगा कि इस कॉलेज में आप कौन सा ईयर में एडमिशन लिए, अभी लिए तो 2022 लेंगे, पिछले साल लिए 2021 लेंगे, उससे पहले लिए तो 2020 लेंगे, उस प्रकार लेंगे। एडमिशन नंबर, इंटरमेंट नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मालूम है जिस कोर्स में कर रहे हैं उसका तो लिख देंगे, नहीं तो छोड़ देंगे। रोल नंबर मालूम है तो लिखिए, नहीं तो छोड़ दीजिए। सेक्शन मालूम है तो दीजिए, नहीं तो नहीं भी देंगे तो भी चल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन आ रहा मोड ऑफ स्टडी, आपका जो कोर्स है वो रेगुलर है, फुल टाइम है या कॉरेस्पॉन्डेंट डिस्टेंस है या पार्ट टाइम है। रेगुलर है तो रेगुलर को सेलेक्ट करेंगे। प्रेजेंट क्लास स्टार्ट डेट, आप अभी फर्स्ट ईयर में है तो उसका एडमिशन डेट को यहाँ पर लिखेंगे, या फिर आपका कॉलेज में किस दिन से क्लास स्टार्ट हुआ उस डेट को देंगे, या फिर नहीं मालूम है तो आप लोग एडमिशन कराएं तो एडमिशन स्लिप में जो डेट रहेगा उस डेट को आप लोग इस प्रकार लिख देंगे। उसके बाद ऑप्शन आ रहा प्रीवियस बोर्ड यूनिवर्सिटी नेम, मतलब और आप अभी ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो पिछले जो पास किए वो कौन सा बोर्ड था उसको देंगे। ये स्टूडेंट ग्रेजुएशन कर रहा है तो ये पीछे प्रीवियस इसका ट्वेल्व था तो ट्वेल्व वाला बोर्ड को इस प्रकार देंगे। प्रीवियस का कोर्स मतलब पिछला कोर्स आप क्या पास आउट करके अभी फॉर्म भर रहा है, तो स्टूडेंट इंटर पास किया तो इसका इंटर लिए। आप लोग ग्रेजुएशन करके अगर ग्रेजुएशन का ही फॉर्म भर रहे हैं तो डिग्री लेंगे, पोस्ट ग्रेजुएशन सभी का ऑप्शन मिल जाएगा आप लोगों को, ठीक है। आई करके कर रहे हैं, पीजी डिप्लोमा करके कर रहे हैं, सभी ऑप्शन मिलेगा। तो ये इंटर करके कर रहा है। प्रीवियस पासिंग ईयर स्टूडेंट इस बार ही पास किया, आप लोग कब पास करके अभी आए तो उसको यहाँ पर फिल करना। प्रीवियस का परसेंटेज देना, आपका कितना परसेंटेज है उसको देना, इसका पचहत्तर है। यूनिवर्सिटी रैंक होल्डर आप अगर है तो यस करेंगे, वरना नो करेंगे। उसके बाद ऑप्शन आ रहा है टेंथ का रोल नंबर, तो टेंथ का आप लोग को रोल नंबर इस प्रकार फिल करना, फिर रोल नंबर को कंफर्म करना। टेंथ का आप लोग का बोर्ड का नाम इस प्रकार फिल करना, तो टेंथ का बोर्ड का नाम इसका हम फिल कर देते हैं, आप लोग अपना अपना फिल करेंगे। टेंथ का पासिंग ईयर का आप लोग को इस प्रकार लिखना, टेंथ में कितना परसेंटेज लाया इसको फिल करना। ट्वेल्व का रोल नंबर यहाँ लिखना, ट्वेल्व का रोल नंबर कंफर्म करना, ट्वेल्व का बोर्ड देना, पासिंग ईयर देना, ट्वेल्व का परसेंटेज देना। और एक बात, एक क्वेश्चन मार्क यहाँ पर है, ध्यान दीजिए। अगर आप झार आसाम, झारखंड और बिहार के स्टूडेंट है और सेंट्रल सेक्टर scholarship को अप्लाई करेंगे स्कीम के लिए, तो आपको पहले रोल कोड देना है, बीच में डैश लगाना, फिर रोल नंबर को फिल करना है। तो झारखंड स्टूडेंट है तो यहाँ पर आप लोगों को पहले रोल कोड देना, फिर एक बार डैश लगाना, फिर रोल नंबर को देना। इस प्रकार देख सकते हैं, रोल कोड, फिर एक बार डैश, फिर इस प्रकार रोल नंबर को देना, जो आपका है अपना दीजिएगा सही सही।
ट्वेल्व का बोर्ड को आप लोग को इस प्रकार अपना अपना ट्वेल्व का बोर्ड फिल करना है। ट्वेल्व जो पास नहीं किए हैं, जो इलेवेंथ में है, टेंथ ही पास करके आए, वो लोग ट्वेल्व का डिटेल्स में फिल ही नहीं करेंगे, क्योंकि ये स्टार मार्क नहीं, कंपलसरी नहीं है। अगर आप टेंथ पास आउट हुए, अभी इलेवेंथ में है, तो ट्वेल्व क्यों भरेंगे, क्योंकि है ही नहीं आपके पास, तो इसको छोड़ देंगे। तो जो पास किए हैं वो लोग ट्वेल्व वाला डिटेल्स को इस प्रकार फिल करेंगे। ट्वेल्व का परसेंटेज इस प्रकार आप लोग को लिखना है। उसका कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्वालिफाइंग में यहाँ पर टिक करेंगे। डीएलएड एंट्रेंस एग्जाम है, डीएलएड अगर एंट्रेंस एग्जाम पास किया, एनएमएमएस है, जो क्लास एट में एनएमएमएस एग्जाम होता है, नाइन्थ में एडमिशन लेकर स्टूडेंट फॉर्म भरते हैं, तो एनएमएस अगर आप लोग क्वालिफाइड है तो एनएमएमएस टिक करेंगे। स्टेट कॉम्पिटिटिव ये सब देख लेंगे, ये सब पास किए तो इसको टिक करेंगे। और कंडक्ट बाय में स्टेट का नाम देंगे, एनएमएमएस पास किए उसका रोल नंबर फिल करेंगे, एनएमएमएस का ईयर फिल करेंगे, तो आपका अलग से स्कीम आएगा national means scheme merit scholarship scheme, जिसमें बारह हज़ार रुपये करके आपको मिलेगा नाइन्थ में, फिर टेंथ में रिन्यूअल करेंगे, फिर बारह इलेवन में रिन्यूअल करेंगे, फिर बारह हज़ार, ट्वेल्व में रिन्यूअल करेंगे, फिर बारह हज़ार। एनएमएमएस में चार साल तक बारह हज़ार स्टूडेंट को मिलता है। जो एट में एनएमएमएस का एग्जाम पास करते हैं उसको नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व चार साल मिलता है। तो आप लोग नहीं किए तो ये घर को छोड़ देंगे, कुछ नहीं करेंगे इसको, इस प्रकार इसको कुछ भी नहीं करना, आप लोगों को कुछ लिखना नहीं। नेक्स्ट आना है यहाँ पर इज़ अर्फन, मतलब बोल रहा है कि आप अनाथ है, मम्मी पापा दोनों ही नहीं है, तो यस करेंगे वरना नो करेंगे। गार्जियन का नाम आप लोग को फिल करना, फादर्स नाम या मदर्स नाम जो गार्जियन है। अगर आप फिजिकली हैंडीकैप है, विकलांग है, तो इसको यस करेंगे। टाइप ऑफ डिसेबिलिटी मतलब विकलांग का क्या प्रॉब्लम है उसको इस प्रकार सेलेक्ट करेंगे और विकलांग का परसेंटेज इधर देंगे तो आपका विकलांग का एक फिजिकली हैंडीकैप का एक स्कीम आएगा डिसेबिलिटी का, उसको टिक करके आप फॉर्म भरेंगे, उसमें भी पेमेंट मिलेगा। जितने भी इंडिया में जितने भी फिजिकली हैंडीकैप स्टूडेंट है, चाहे जनरल है, ओबीसी है, एसटी एससी, किसी भी कास्ट किसी भी स्टेट से है, तो फिजिकली हैंडीकैप का क्लास वन से लेके किसी भी क्लास में पढ़ाई कर रहे सभी स्टूडेंट को मिलता है scholarship. तो फिजिकली हैंडीकैप अगर आपके जान पहचान के है फिर आप है तो इसको येस करके फॉर्म भरेंगे तो आप लोग को scholarship मिलेगा। प्री मैट्रिक अगर है तो मतलब क्लास वन से टेंथ तक pre matric disability, post matric है तो पोस्ट मैट्रिक डिसेबिलिटी, और अच्छा scholarship का अमाउंट भी मिलता है। प्री मैट्रिक में भी बहुत अच्छा अमाउंट मिलता, पोस्ट मैट्रिक में भी बहुत अच्छा अमाउंट मिलता, बहुत अच्छा ही अमाउंट मिलता, ज़्यादा अमाउंट मिलता है डिसेबिलिटी स्टूडेंट का। तो आपके जान पहचान के हैं तो उनको जरूर बताएंगे कि National Scholarship का फॉर्म भरिए डिसेबिलिटी येस करके, तो आप लोग को scholarship मिलेगा। अगर आपके जान पहचान के या फिर आप है तो इसको डिसेबिलिटी को येस करेंगे, टाइप ऑफ डिसेबिलिटी देंगे और डिसेबिलिटी का परसेंटेज देंगे जो चालीस परसेंट से जिससे ज़्यादा हो, दस परसेंट, बीस परसेंट, पैंतीस परसेंट डिसेबिलिटी का नहीं होगा, चालीस परसेंट से ज़्यादा है तो उसको देंगे। अगर डिसेबिलिटी नहीं है आप लोग, कोई कुछ नहीं है, सिंपल है, तो इसको नो करके आप लोग को फॉर्म भरना है, इसको नो करना है, ठीक है। उसका मैरिटल स्टेटस, अगर शादी हो गया तो मैरिड लेंगे, नहीं तो अनमेरिड, डिवोर्स हो गया जो है अनमेरिड है तो अनमेरिड। पेरेंट्स प्रोफेशनल, अगर आपके गार्जियन इसमें से कोई भी वर्कर है, बेड़ी वर्कर, साइन वर्कर है, तो उसका एक अलग स्कीम आता है बेड़ी वर्कर पर फाइनेंशियल जैसा, तो उसको टिक करके फॉर्म भरेंगे तो उसका अलग स्कीम है। लेकिन अगर गार्जियन नहीं है कोई भी वर्कर तो एक्स सर्विसमैन आरपीएस अब अगर आप scholarship स्कीम लेना चाहते हैं तो इसका एक अलग ही लोग का स्कीम खुल जाता है, तो इसको नहीं चाहिए। अगर चाहिए तो इस लोग को टिक करके फॉर्म भरेंगे तो अलग स्कीम आएगा, अगर नहीं चाहिए तो आप लोग का गार्जियन का पेरेंट्स का इनकम जो मतलब प्रोफेशनल है पैसा, इसको अदर्स ही लेंगे। सभी स्टूडेंट इसको अदर्स लेंगे, जिसका गार्जियन इसमें से कुछ भी नहीं है तो आप लोग जरूर अदर लेंगे, नहीं तो दूसरा स्कीम में टिक करके फॉर्म भर देंगे तो गलती हो जाएगा, तो अदर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर पेरेंट्स कोविड नाइन्टीन में अगर फादर्स या मदर्स कोई डेथ की है तो इसको सेलेक्ट करेंगे, वरना यहाँ पर नॉट एप्लीकेबल में टिक करके सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। तो जैसे ही आप सेव एंड कंटिन्यू करेंगे तो आप जि, जितना स्कीम के लिए एलिजिबल है वो सारा स्कीम यहाँ पर आ जाएगा। इसको ए स्टूडेंट माइनॉरिटी स्टूडेंट है या इसलिए पोस्ट मैट्रिक माइनॉरिटी scholarship का स्कीम आया, साथ में स्टूडेंट फिजिकली हैंडीकैप भी है तो इसके लिए इसका दो स्कीम आया। तो फिजिकली हैंडीकैप स्टूडेंट माइनॉरिटी भी है तो फिजिकली हैंडीकैप को लेकर फॉर्म भरेंगे क्योंकि इसमें थोड़ा ज़्यादा अमाउंट मिलता है। और नॉर्मल स्टूडेंट का एक ही स्कीम आएगा तो पोस्ट मैट्रिक माइनॉरिटी आएगा, या फिर बीटेक कर रहा है तो मेरिट क्यू मीन्स scholarship स्कीम आएगा। एनएमएमएस का एग्जाम पास किए तो national means cum merit scholarship scheme आएगा। अदर अगर UGC के अप्लाई कर रहे हैं तो UGC का स्कीम आएगा, पीजी इंदिरा गांधी का कर रहा है या फिर प्रगति scholarship कर रहे हैं उसका अलग अलग स्कीम आएगा। अगर आप लोग मान के चले बेगम हजरत का scholarship अप्लाई कर रहे हो तो बेगम हजरत स्कीम आएगा। तो जो भी स्कीम लेके आप लोग को फॉर्म भरना है उसको सही सही जान लेंगे कौन सा स्कीम में अच्छा पेमेंट मिलता है उसी को टिक करके आप लोग को आगे फॉर्म भरना है। तो स्कीम को इस प्रकार टिक करना, फिर डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन आएगा। इस प्रकार सभी का अलग अलग डॉक्यूमेंट करने का अपलोड करने का ऑप्शन आता है। जैसे पोस्ट मैट्रिक लेंगे तो कुछ और डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन आएगा, यहीं पर डिसेबिलिटी का लेंगे तो कुछ और डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट वगैरह अपलोड करने का ऑप्शन आएगा। तो आपके अनुसार डॉक्यूमेंट आएगा उसको आप चेक कर लेंगे, ठीक है। उससे पहले आप लोग होम डिस्ट्रिक्ट वगैरह को सेलेक्ट करेंगे। उसका रूरल है अर्बन है आपका एरिया, आप कौन सा एरिया में रहता है, ग्रामीण या शहरी, उस प्रकार टिक करेंगे। उसके बाद आपका सब डिस्ट्रिक्ट को मतलब ब्लॉक को इस प्रकार सेलेक्ट करेंगे। ब्लॉक जैसे सेलेक्ट करेंगे उसके अनुसार इधर गांव का नाम आएगा, गांव का नाम को आप लोग को टिक करना। फिर हाउस नंबर देना, नहीं मालूम है तो गांव का नाम ही आप लोग इस प्रकार लिख देंगे। उसके बाद पिन कोड, यहाँ पर आपको अपना पिन कोड को लिख देना अपना एरिया का। उसके बाद डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए बोल रहा तो इधर डॉक्यूमेंट अपलोड वाला मैं ऑप्शन में क्लिक करेंगे, जो डॉक्यूमेंट है उसको इस प्रकार चॉइस करेंगे, डॉक्यूमेंट को इस प्रकार सेलेक्ट करेंगे और अपलोड नाउ वाला बटन पे क्लिक कर देंगे। और बोनाफाइड सर्टिफिकेट आप लोग को अपलोड करना है तो यहाँ पर बोनाफाइड डाउनलोड करने का ऑप्शन आएगा। तो ये बोनाफाइड सर्टिफिकेट है, इसको प्रिंट कर लेंगे, अपने कॉलेज चले जाएंगे, जिस कॉलेज में आप अभी पढ़ाई कर रहे हैं वहाँ पर प्रिंसिपल से यहाँ पर साइन कराना है, उससे पहले फोटो चिपकाना है, फिर रोल नंबर लिखना है, साइन करा के फिर इसको ले आइएगा। फिर डॉक्यूमेंट अपलोड यहाँ पर बोनाफाइड अपलोड वाला में ऑप्शन में आ जाना है, ठीक है। जब आप लोग प्रिंट कर लेंगे उसके बाद इस फॉर्म को लॉग आउट कर देंगे, अगला दिन लॉगिन करेंगे और अपलोड वाला ऑप्शन में चले जाएंगे, चॉइस फाइल करेंगे, बोनाफाइड को ले लेंगे। बोनाफाइड जिस दिन सिग्नेचर किए उसका डेट को फिल करेंगे, बाकी डेट वगैरह नहीं भी फिल करेंगे फिर भी आपका यहाँ पर अपलोड नाम में क्लिक करेंगे तो आपका बोनाफाइड सर्टिफिकेट जो यहाँ पर अपलोड हो जाएगा सक्सेसफुली। फिर प्रीव्यू करके देख सकते हैं, ठीक है। सारा डॉक्यूमेंट अपलोड करके आप लोग को फाइनल सबमिट कर देना है। और डॉक्यूमेंट अगर सारा डॉक्यूमेंट नहीं है, अपलोड नहीं करना चाहते हैं तो भी ऑप्शन है, यहाँ पर देख सकते हैं। आपका अगर scholarship का अमाउंट पचास हज़ार से कम आएगा तो डॉक्यूमेंट अपलोड करने का जरूरत नहीं है, लेकिन सारा डॉक्यूमेंट आप अपना कॉलेज या स्कूल में जमा कर देंगे, वो चीज़ बोल रहा। Scholarship अमाउंट लेस देन पचास हज़ार, no need to upload any document, submit copy of the document in your school institute. तो जमा भी कर देंगे या फिर डॉक्यूमेंट अगर आपके पास है तो स्कैन करके के अपलोड कर देंगे, जिससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो सारा डॉक्यूमेंट अपलोड करके आप लोगों को फाइनल सबमिट में क्लिक कर देना, आपका फॉर्म फाइनल सबमिट हो जाएगा। और सारा डॉक्यूमेंट का जेरॉक्स करके एक कॉपी इंस्टीट्यूट अपना स्कूल कॉलेज में भी जमा करेंगे। बहुत सारा कॉलेज में जमा मांगता है तो जमा कर दीजिएगा, बहुत सारा कॉलेज बोलता है नहीं अपलोड कर दो, जमा नहीं करना है। तो आप लोग अपना अपना कॉलेज के ऊपर डिपेंड कीजिएगा। हमारे यहाँ सारा डॉक्यूमेंट जो है जेरॉक्स मांगता है तो जेरॉक्स देते हैं, फिर वेरीफाई होता है। आप लोग का नहीं मांगता है तो ऑनलाइन फॉर्म को सबमिट कर दीजिए, कॉलेज में कांटेक्ट करके वेरीफाई करा लीजिए, आपका फॉर्म वेरीफाई हो जाएगा। तो अगर आप लोग को जानकारी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। इसी प्रकार का इसके बारे में अधिक जानकारी के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जो भी नया नया अपडेट आएगा सबसे पहले आप लोग को यहाँ पर अपडेट मिल जाएगा। चलिए फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।